हेलो गाइस, कहीं भी आप लोन या फिर credit कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर आपका credit score देखा जाता है। वहाँ पर आपका credit score के साथ आपका credit report भी देखा जाता है। तो भारत में चार ऐसी कंपनियाँ जो हमें credit score या फिर credit report देती हैं। पहला है सिबिल और दूसरा है Experian, तीसरा है इक्वाफेस और चौथा है सी आर आई एफ. तो अगर आप बैंक से लोन लेते हैं तो वहाँ पर फर्स्ट में आपका सिबिल चेक किया जाता है और दूसरा कभी कभी कभार वहाँ पर experian चेक होता है। लेकिन हाँ, अगर आप मोबाइल से, मोबाइल एप्लीकेशनों से अगर आप लोन लेते हैं या फिर कोई भी चीज़ पे लेटर हो गया या फिर कोई भी या फिर किसी भी प्रकार का लोन हो तो वहाँ पर आपका सिबिल के साथ साथ Experian भी चेक किया जाता है। तो अभी के दौर में बहुत सारे बैंक और बहुत सारे कंपनियाँ भी सिबिल के साथ साथ Experian का भी credit score और credit report चेक करना स्टार्ट कर दी है। तो यहाँ पर आज आपको बताने जा रहा हूँ कि आपको Experian का credit score किस प्रकार से आपको चेक करना है और उसमें देखना है कहीं उसमें कहीं कुछ गलतियाँ तो नहीं है। अगर गलतियाँ हैं तो आप उसे सुधार भी कर सकते हैं। तो Experian का credit score और credit report देखने के लिए आपको जो डिस्क्रिप्शन में लिंक उस पर आपको क्लिक करना है और आपको उस पर आना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर जो लिखा है Experian Credit Score, इस पर वो क्लिक करना है। तो यहाँ देखिए ओपन हो रहा है, तो चलिए इसको ओपन होने देते हैं। उसके बाद उसके बाद यहाँ पर आपसे कुछ डिटेल्स पूछेगा। तो यहाँ पर जो लिखा है फुल नेम, यहाँ पर आपका जो पैन कार्ड में नाम है वह फुल नेम यहाँ पर लिखें। उसके बाद अपना ईमेल आईडी डालिएगा। उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर डालें और जो भी आप अभी मोबाइल नंबर दिए हैं उसमें यहाँ ओटीपी जाएगा, वह ओटीपी यहाँ पर दर्ज कीजिए और गेट credit report पर क्लिक कीजिए। तो चलिए हम पहले डाल लेते हैं, उसके बाद गेट credit report पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर हमने ओटीपी दर्ज कर लिया है, तो चलिए अब गेट credit report पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर देखिए माई डैशबोर्ड ओपन हो गया और माई Experian का credit score यहाँ पर शो कर रहा है आठ सौ इक्यावन, यानी कि अभी जो हमारा Experian का credit score है वह आठ सौ इक्यावन है। जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन कीजिएगा यहाँ पर आपका टोटल credit अकाउंट शो हो जाएगा और टोटल करंट बैलेंस यानी आप पर अभी कितना बकाया है वह शो हो जाएगा और यहाँ पर रिपोर्ट डेट आ जाएगा। और तो आठ सौ इक्यावन मेरा Experian का credit score है। अब हमको Experian का credit report देखना है, तो यहाँ पर व्यू रिपोर्ट पर आप क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपका पूरा credit report यहाँ पर आपका आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आठ सौ इक्यावन शो कर रहा है और यहाँ पर आप पास कितना बैलेंस बाकी है, कितना आपका अकाउंट एक्टिव है, कितना अकाउंट क्लोज कर दिए हैं और, और लास्ट थर्टी डेज और नाइन्टी डे या फिर एक सौ अस्सी डेज में कितना इंक्वायरी की यहाँ पर आपका शो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपका ए टू जेड यहाँ पर आपका अकाउंट का नाम आ जाएगा और कौन सा एक्टिव है और कौन सा कब ओपन किया था यहाँ पर आपका शो हो जाएगा। तो आप भी अपना Experian Credit Score जानने के लिए आपको इस प्रकार का स्टेप बाय स्टेप आपको करना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा किस प्रकार से करना है। इस वीडियो में आपको समझ में आ गया होगा। तो उम्मीद है वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं और तो इसी प्रकार का बैंकिंग और फाइनेंस का वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। बाय।